हेलो दोस्तों स्वागत है आपका स्टड़ी आईक्यू में और मैं अभिनवराज आपके लिए एक नोटिफिकेशन कम अनौंस्मेंट वीडियो लेकर आ गया हूँ और ये है ECGC PO Exam के रिगार्डिंग यानि कि जो Export Credit Guarantee Corporation है उसके तरफ से एक बहुत बढ़िया नोटिफिकेशन आया है रिगार्डिंग PO Exam और इसके लिए हमारे पास कोर्स लॉंच हो चुका है जिसके बारे में आप यहाँ पर बिसेज जनकारी ले सकते हैं इस कोर्स का अभी प्राइस है 5600 रुपीज और इस पर अभी हैवी डिसकाउंट्स हैं कोर्स में more than 600 वीडियो ज लेक्चर के नोट्स हैं यहाँ पर पूरी कोर्स की डिटेल दी गई है जिसको आप देख सकते हैं सारे के सारे पहलों को यहाँ टच किया गया है और यहाँ पर आपको नीचे में डेमो वीडियो मिलेंगे और पूरा यहाँ पर जो है कोर्स का कंटेंट आप स्क्रॉल करके इस तरीके से देख सकते हैं अगर आपके मन में किसी भी तरीके की कोई दुविदा है कोई संकोच है तो आप यहाँ पर एक क्यू यानि की फ्रिक्वेंटली आस्क्ट क्वेस्चन सेक्शन में अपने जवाब को पा सकते हैं अन्या था यहाँ लेट्स चैट का सेक्शन जो ह इसी जी सी लिमिटेड के तरफ से और यहाँ पर बताया गया है रिक्रिट्मेंट ओफ प्रोवेशनरी ओफिसर्स और यहाँ पर वो लिंक दे दिया गया है www.ecgc.in यहीं जाकर आपको अपलाई करना है और यहाँ पर पे स्केल बताया हुआ है 53,600 से लेके 90,630 रुपए इ यहाँ पर काम की जो बात है वो देख लीजेए schedule जानना बहुत जरूरी है exam का तो जो online registration है इसमें editing का option या modification जो है वो सब कुछ हो सकता है 21 March से लेके 20 April के बीच में और मेरा यहीं आप से हर बार सला होता है कि जितना जल्दी हो सके form को भरके free mind हो जाईए और पढ़ाई में लग जाईए exam के तयारी में लग जाईए जो online application fee pay करना है उसके लिए भी sim है 21 March से लेके 20 April 2022 और जो call letter आप download करेंगे pre exam training के लिए ऐसे candidates जिन्होंने कभी online mode में exam नहीं दिया है और वो जानना चाहते हैं कि किस तरीके से हम चीजों को feel करते हैं कैसे next option click करना होता है तो उनके लिए call letter डाउनलोड करना होगा वो होगा 25 April 2022 के बाद से और जो pre exam training है मतलब वो schedule cast और schedule tribe category के candidates के लिए होना है वो first और second week में होगा में 2022 में apart from this जो call letter है online return exam के लिए वो होगा download first week of में में और फिर online return exam होना है 29 माई 2022 को ये दिन जो है आप याद रखेंगे और जो results आने है online return exam के वो आ सकते हैं 15 से लेके 19 June 2022 के बीच में और interview जो होगा जुलाई या फिर August 2022 में तो इसके लिए candidates को चाहिए कि बीच बीच में update देखते रहें या हम भी अपने इंट से आपको update देते रहते हैं टोटल जो यहाँ vacancies है उनकी संख्या है 75 वैकलोग vacancies पहले देख लें तो schedule tribe category में 1 है और total यही एक backlog vacancy है इसके अलावे जो नए vacancies हैं और ये सब कुछ है 31 March 2022 तक के लिए इसमें कुछ changes हो सकते हैं लेकिन अभी के लिए मान के चलिए तो schedule cast category में 11, schedule tribe में 9, OBC के लिए 13, EWS म इसमें 34 और total यहाँ पे हो गए 74 और एक backlog की vacancy मिला के हो गए total 75 यहाँ पर changes वैकरा हो सकते हैं यह भी देख लेंगे यहाँ पर कुछ seats जो है जो vacancies है वो है for persons with benchmark disability यहाँ OC category में 1, VI category में 1, HI category में 1, जो fourth category है जो की specific learning disability है या multiple disability है उसके लिए एक seat है यानि total यहाँ पे 4 seats हो with benchmark disability eligibility criteria जान लेना बहुत जरूरी है आप apply कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका जो nationality है जो citizenship है उसकी बात कर दी गई है इन चीजों में हमें time नहीं waste करना है एज जानना जरूरी है तो 21 March 2022 को आपका एज जो है कम से कम 21 साल होना चाहिए और अधिकतम जो है वो 30 साल होना यानि वो candidate जिसका जन्म जो है 22 March 1992 के पहले ना हुआ हो और 21 March 2001 के बाद ना हुआ हो वो सभी लोग apply कर सकते हैं यहाँ पर बता दिया गया है age relaxation के बारे में कि सीडूल कास्ट केटेगरी में 5 वर्स का age relaxation है सीडूल ट्राइब केटेगरी में भी 5 वर्स का age relaxation है OBC केटेगरी जो है non creamy layer में यहाँ तीन वर्स का आप देख सकते हैं age relaxation persons with benchmark disability 10 वर्स और यहाँ पर एक सर्विसमेन केटेगरी के लिए 5 वर्स यह सब कुछ जो है अब यहाँ पर देख लीजिए educational qualification की बात की गई है तो कम से कम जो है आपका एक डिगरी होना चाहिए graduation का यानि आप graduate होने चाहिए जिसको कहते हैं कि bachelor's की डिगरी होनी चाहिए एक recognized university से होना चाहिए भारत में यह equivalent qualification recognized as such by central government इस बात का ध्यान देंगे और यहाँ पर valid marksit होना चाहिए या degree certificate होना चाहिए यह सब कुछ आप याद रखेंगे और यहाँ पर जो final result है वो 20 April 2022 के पहले का होना चाहिए यानि जो form भरने का आखरी दिन है percentage वेगरा calculate करने की बात की गई है और यहां round figure वेगरा करने पर ध्यान देंगे कि 59.99% को 60 से कम आना जाएगा इसी तरीके से 54.99 को 55 से कम आना जाएगा इस बात का ध्यान रखेंगे आप यहाँ पर बाकी अप category जो है persons with benchmark disability में उनको अच्छे से explain किया गया है कि इस तरीके का जो issue है तो उसके लिए कैसा certification वेगरा होना चाहिए इंची जो को बहुत अच्छे से बता दिया गया है और अब हम आगे बढ़ते हैं यहां पे तो recruitment process को बताया गया है कि जो पहला चरण है online exam होगा AMC क्यू होंगे वो return exam जो होगा multiple choice questions होंगे तो यह reasoning ability के इसमें 50 questions आएंगे 50 marks के और इसके लिए 40 मिनट का वक्त दिया जाएगा English के 40 सवाल आएंगे 40 marks के आधे घंटे का वक्त मिलेगा computer knowledge के 20 सवाल होंगे 20 marks के 10 मिनट का वक्त होगा general awareness के 40 सवाल 40 marks के 20 मिनट का वक्त होगा क्वांट यानि math जो है इसके 50 सवाल 50 marks के 40 मिनट का वक्त होगा और इस तरीके से total 200 marks के question होंगे total 200 होगी उनकी संख्या और इसके लिए आपको 140 मिनट का वक्त मिलेगा यानि 2 घंटे 20 मिनट जो descriptive paper है essay writing और precise writing आएगा यहाँ पे English language का यहाँ पर ज्हाच होना है दो options होंगे उसमें से एक लिखना होगा essay और इसी तरीके से precise लिखना होगा 20-20 marks के होंगे 40 मिनट मिलेगा for both questions समझ गए यह सब कुछ होगा उसके बाद आपकी जो है merit तैयार कर ली जाएगी और यहाँ पर ध्यान देखेंगे कि जो descriptive paper है यह इसको record किया जाएगा for merit listing ठीक है it will only be evaluated for those candidates who qualify for objective यानि कि जो candidates जो की पहला जो MCQ format है उसको qualify कर लेंगे उसके बाद ही उनकी descriptive की copy जाची जाएगी इस बात का याद मतलब इस बात को ध्यान में रखेंगे यहाँ पर आपके पास कुछ criteria पूरा होना चाहिए जब आप exam देने आए जैसे आपके पास admit card होना चाहिए photo वाला identity proof होना चाहिए और यहाँ पर एक ID card का jerox होना चाहिए समय से आप पहुँच जाएंगे और यहाँ पर negative marking होता है यहाँ पर देखेंगे कि one fourth यानि 0.25 marks जो है वो deduct कर लिये जाएंगे हर एक wrong answer के लिए यहाँ exam center का पूरा list दिया गया है और कहा गया है कि कोई भी exam center में change को entertain नहीं किया जाएगा यह सब कुछ आप देख लेंगे cut off score वागरा की बात की गई है इसे को business मतलब नहीं है अभी के लिए आप चीजों को ध्यान से पढ़ाई पर ध्यान दीजिए form कैसे भरना इस बात पर focus करें और लग जाए एक्जाम की तैयारी में यहाँ पर बता दिया गया है interview के बारे में कि total जो marks अलॉट किये गया है interview के वो है 60 और minimum qualifying marks जो है इसमें वो 40% है जनरल और बाकी जो भी category रह गए अपार्ट फ्रॉम एस सी एस्टी ओबी सी एंड पॉसंस विज बेंचमार्क डिसेबिलीटी यहाँ पर 35% रखा गया है यह सब कुछ interview एगरा की बात तो बात में होगी और यहीं बस detail है इतना से आप form भर सकते हैं और मुझे लगता है कि ज scan photograph, signature यह सब left hand का thumb impression रख लेंगे जो written declaration है यह सब कुछ अच्छे से तयार कर लेंगे एक्जाम फी जो है 175 रुपे है